डलहौज़ीराजकीय महाविद्यालय चम्बा में महाविद्यालय के विद्यार्थियों, कर्मचारियों व विद्यार्थियों के अभिभावकों के लिए कोरोना टीकाकरण का आयोजन किया गया। टीकाकरण अभियान का आयोजन महाविद्यालय की एनएसएस इकाई के तत्वावधान में स्वास्थ्य विभाग के सहयोग स्वरूप किया गया। उक्त जानकारी देते हुए महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर शिवदयाल ने कहा कि महाविद्यालय अब विद्यार्थियों के लिए खुल चुके हैं। कोरोना संक्रमण से बचाव हेतु महाविद्यालय परिसर की सैनिटाइजेशन, सामाजिक दूरी, देह दूरी को सुनिश्चित बनाना, थर्मल स्कैनिंग, फेस मास्क अनिवार्यता इत्यादि लगातार जारी है। विभिन्न कक्षाओं के विद्यार्थियों को दो दो दिन ही बुलाया जा रहा है ताकि कक्षाओं में भीड़ इकट्ठी न हो। इसके साथ ही कोरोना संक्रमण के प्रति रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने हेतु कोरोना टीकाकरण भी अति आवश्यक है। इसलिए राज्य व केंद्र सरकार के निर्देशों की अनुपालना को सुनिश्चित करते हुए राजकीय महाविद्यालय चंबा सुल्तानपुर में स्वास्थ्य विभाग के सहयोग स्वरूप दो दिवसीय कोरोना टीकाकरण अभियान का आयोजन किया गया। इस दौरान महाविद्यालय के कर्मचारियों व 18 वर्ष की आयु पूरी कर चुके विद्यार्थियों को कोरोना टीके की पहली डोज व दूसरी डोज लगवाई गई। इस दौरान BA, BSc, BCom, BBA, BCA, B Voc व एमए के विद्यार्थियों को कोरोना संबंधित टीकाकरण किया गया। आगामी 28 सितंबर को भी टीकाकरण अभियान का आयोजन महाविद्यालय परिसर में आयोजित किया जाएगा। इस अवसर पर स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों में Dhyanu Ram MHW, staff nurse Meenakshi, Jitesh DM, Indira Sharma, Manisha CHO Cheema, ASHA कार्यकर्ता रुचि, बाशा देवी, आशा रीनू इत्यादि ने अपनी बहुमूल्य सेवाएं दी। इस अवसर पर doctor Hemant Pal, doctor Manish Verma, doctor Tej Singh, doctor Shelly Mahajan, Ravindra Singh, Hitesh Kumar, Sanjay Sharma, NSS कार्यक्रम अधिकारी प्रोफेसर अविनाश, प्रोफेसर निशा, स्वयंसेवियों में खेम राज, खेम कुमार, नेहा शर्मा, कल्पना शर्मा, यश राज इत्यादि उपस्थित रहे। डलहौजी से Aapka Faisla TV के लिए संवाददाता अश्वनी साहिल की रिपोर्ट।